स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में। और exercise 16B में लास्ट वीडियो में अप टू क्वेश्चन नंबर 16 हमने कर लिया था। तो आज डिस्कस करते हैं क्वेश्चन नंबर 17। 17 में दो पार्ट्स हैं। फर्स्ट पार्ट में है कि base of isosceles triangle is 24 centimetre and its area is 192 square centimetre. Find करना है हमको पेरीमीटर। तो पहले हमको जो है बेस के बाद जो है दो इक्वल साइड पता चल जाएंगे, तो हम पेरीमीटर जो है कि फाइंड आउट कर सकते हैं। सेकंड में है कि find the base of an isosceles triangle. अब यहाँ पे देखो बेस फाइंड आउट करना है whose area is 12 centimetre square, जिसका एरिया दिया हुआ है और एक इक्वल साइड दी हुई है 5 सेंटीमीटर। तो सबसे पहले करते हैं क्वेश्चन नंबर 17 का पार्ट 1। पार्ट 1 में बेस की वैल्यू दी हुई है 24 और एरिया हमें ऑलरेडी गिवन है, और एरिया की जो वैल्यू है वो है आपकी 192 सेंटीमीटर स्क्वायर। एक रफ डायग्राम छोटा सा हम बना देते हैं। यहाँ पुट कर दिया ए बी सी। अब यहाँ से क्लियरली हो गया कि बेस है बी सी। परपेंडिकुलर ड्रॉ करेंगे डी। तो अब आपको पता है एरिया क्या होती है, that is half into base into height होती है। ठीक है, तो हाइट की वैल्यू कितनी हो गई तब, एरिया इंटू 2 अपॉन में बेस। ये बात समझ में आ गई होगी। एरिया 192 इंटू 2 अपॉन में बेस 24, तो हाइट की वैल्यू कैलकुलेट करेंगे तो आ जाएगा आपका 16 सेंटीमीटर। ठीक है, अब in triangle A B D, A B D, अब जैसे कि हमने परपेंडिकुलर ड्रॉ किया है तो ये बी डी जो हो जाएगा वो हाफ हो जाएगा। टोटल लेंथ कितनी है बेस की 24, तो ये लेंथ हो गई 12 और इधर भी हो गया 12। इसमें भी वो स्टेटमेंट लिख दो जैसे पहले लिखते थे कि A D perpendicular B C which bisect B C at D. तो देयरफॉर यहाँ लिख देना B D equal to D C equal to 24 by two equal to 12। ठीक है, इसको लिखना भूल गया मैं, यहाँ पे लिख देना। ठीक है, इसको यहीं मेंशन कर देना। तो इन ट्रायंगल ए बी डी में अब एक साइड ए बी स्क्वायर यानी कि ये परपेंडिकुलर है तो हाइपोटेनियस का square is equal to अच्छा, हाइपोटेनियस से डायरेक्ट जो है बेस माइनस कर दें तो एल्टीट्यूड आ जाएगा। ठीक है, तो वैसे तो हमको निकालना क्या है, ये साइड ही निकालनी है हाइपोटेनियस, तो, तो हाइपोटेनियस का square equal to B D का स्क्वायर प्लस परपेंडिकुलर यानी कि ए डी का स्क्वायर। ठीक है, ये दोनों प्लस होंगे तो ये निकलेगा। हाइट तुमने निकाली ली है 16 और ए बी ही तुम्हारा साइड है, तो A B square is equal to ये कितना है 12 और ये एल्टीट्यूड कितना आया 16 आ गया, यानी 12 का स्क्वायर प्लस 16 का स्क्वायर, ये 12 का स्क्वायर है। ठीक है, ब्रैकेट लगा देते हैं। तो ए बी का स्क्वायर कितना आ गया 144 प्लस 16 का 256 इक्वल टू कितना हुआ ये 400। तो ए बी का is equal to under root 400 और ये इक्वल हो गया 20 सेंटीमीटर के। आपको इसमें क्या निकालना है, पेरीमीटर। तो पेरीमीटर कैसे निकलेगा, अब ये इक्वल साइड 20 आ गया, ये भी 20 और बेस दिया है 24, तो therefore perimeter equal to 2 times 20 होगा सम ऑफ ऑल साइड्स, अब प्लस 24 कितना आ जाएगा 64 सेंटीमीटर। सेकेंड पार्ट देखते हैं इसका। अब सेकेंड वाले पार्ट में जो है सेवनटीन का सेकेंड एरिया ऑलरेडी दी हुई है 12 सेंटीमीटर स्क्वायर और यहाँ पे जो है आपको one of equal side is 5 centimetre, तो वन ऑफ क्या दोनों का हो गया, तो length of equal side is equal to 5 centimetre. तो यहाँ पे let AD be perpendicular on BC and base BC be B। ठीक है, देखो समझाते हैं हम। ये हमारा डायग्राम है आइसोसेलेस ट्रायंगल का, यहाँ पे A, यहाँ B और यहाँ C। अब देखो कह रहा है कि one of the equal side is 5, तो ये अगर 5 है तो ये भी 5 है। परपेंडिकुलर अगर हमने यहाँ पे डी गिराया तो ये साइड इस साइड में जो है इक्वली डिवाइड हो गई। तो ये अगर टोटल साइड कितनी है बी ली है हमने, तो ये बी डी हो गया बी बाई टू और ये भी हो गया बी बाई टू। वैसे ही लिखोगे Therefore B D equal to D C equal to B by two. Value तो है नहीं, तो बी बाई टू लिख दिया हमने। अब यहाँ से एल्टीट्यूड दिख रहा है ए डी, तो एल्टीट्यूड ए डी का स्क्वायर किस ट्रायंगल में, इन ट्रायंगल ए बी डी में। ए डी का जो स्क्वायर होगा हाइपोटेनियस यानी कि ए बी के स्क्वायर माइनस बी डी के स्क्वायर के इक्वल होना चाहिए। ए डी का स्क्वायर हमें नहीं मालूम, ए बी का स्क्वायर हमें पता है फाइव का square, B D B by two का होल स्क्वायर। सॉल्व करेंगे further, twenty five minus B square upon में फोर। अच्छा एलसीएम ले लो, फोर नीचे hundred minus B square A D का स्क्वायर। तो ए डी की सीधे वैल्यू ही लिख दो, A D equal to under root hundred minus B square upon में फोर। अभी कुछ भी बाहर नहीं निकालते हैं। अभी इसके अलावा क्या करते हैं हम, एरिया हमको गिवन थी ना, एरिया लगाते हैं। Area is equal to half into base into height, यानी कि एरिया जो ट्वेल्व दी हुई है वो इक्वल हो जाएगी हाफ बेस, बेस कितना है, बी है तो बी ही रहने दो, लेकिन हाइट तो एडी है ना, एडी की वैल्यू इतनी है, कितनी है, hundred minus B square upon में फोर, वो भी रूट में। टू से ये ट्वेल्व मल्टीप्लाई हो जाएगा ट्वेंटी फोर, और नीचे आ जाएगा आपका बी आ जाएगा, ठीक है, नीचे इसके बी लेते आते हैं, twenty four by B is equal to under root hundred minus B square upon four. Root इधर से इधर लेके आते हैं तो इधर रूट क्या करेगा, स्क्वायर बना देगा, तो कितना आ जाएगा, सॉरी रूट ने तो स्क्वायर में चेंज कर दिया ना, तो ट्वेंटी फोर बाई बी का whole square equal to hundred minus B का स्क्वायर बाई फोर। तो ये टोटल कितना हो गया, ट्वेंटी फोर का स्क्वायर करेंगे तो कितना आ जाएगा हमारा, टू थ्री ज़ीरो फोर अपॉन में B square equal to hundred minus B square upon में फोर, ठीक है। अब ये मल्टीप्लाई हो जाएगा इधर यहाँ पे देखो मिस्टेक हुआ, 24 का स्क्वायर कितना आएगा, 24 24 जा 576 होता है। तो अभी ये होगा तुम्हारा 576 अपॉन में बी स्क्वायर, ठीक है। फिर 4 मल्टीप्लाई होगा 576 में और इधर बी स्क्वायर मल्टीप्लाई होगा 100 माइनस बी स्क्वायर में। ये स्टेप समझ में आ रहा होगा, 24 बाई बी का स्क्वायर तो 576 आ गया अपॉन में बी का स्क्वायर, और ये 4 इधर क्रॉस मल्टीप्लाई में, ये बी स्क्वायर इधर क्रॉस मल्टीप्लाई में। अब देखो फोर सिक्स या ट्वेंटी फोर, अब फोर सेवन जा ट्वेंटी एट, जीरो, फोर फाइव जा ट्वेंटी और थ्री, ट्वेंटी थ्री। अब आया two three zero four is equal to hundred B square minus B पे पावर फोर हो गया। अब सबको इस साइड लेके आते हैं, इधर निगेटिव है ना, इस साइड लेके आते हैं, तो बी पे power four minus hundred B square, और ये इसी साइड है तो प्लस का होगा two three zero four equal to zero. अब आपको मालूम है ये कैसा हो गया, ये आपका क्वाड्रेटिक हो बन गया। तो यहाँ पे आपको क्या करना होगा, मिडिल टर्म स्प्लिट करना होगा। तो 2304 को ब्रेक करेंगे और ऐसा ब्रेक करना है कि 100 आए, है ना, प्लस माइनस करने पे। तो देखो एक है 64 और 36। अब यहाँ 100 माइनस में है तो ये भी माइनस में होना चाहिए, ये भी। अब बी स्क्वायर है, एक बी इसके पास, एक बी इसके पास, इस तरह से करते हैं हम इसको। तो 100 बी स्क्वायर को मैंने स्प्लिट कर दिया माइनस सिक्सटी फोर बी में और माइनस थर्टी सिक्स बी में। यहाँ पे two three zero four equal to zero, यहाँ पहले क्या है बी पे पावर फोर, अच्छा सॉरी बी पे पावर फोर है ना पहला और लास्ट का प्रोडक्ट, तो बी स्क्वायर और बी स्क्वायर होगा यहाँ पे, B square B square, B square minus sixty four minus thirty six. अब बी स्क्वायर देखो माइनस बाहर लिया तो अंदर में sixty four equal to zero. दो वैल्यूज आ रहे हैं, B square minus sixty four, B square minus thirty six equal to zero. Values calculate करो, या तो B square minus sixty four equal to zero, तो B square equal to sixty four, या फिर B square equal to thirty six, B की value root thirty six equal to six होगी या तो, या तो बी की value root sixty four equal to eight होगी। ओके, तो बेस की दो वैल्यूज आएंगी, आइदर एट और सिक्स। क्वेश्चन नंबर एटीन है आपके पास कि the perimeter of an isosceles triangle is forty two, its base is two by three times the sum of equal sides, find the length of each side and the area of the triangle.
क्वेश्चन नंबर 18 है ये हमारा। अब 18 में जो है पेरीमीटर दिया हुआ है ऑलरेडी, पेरीमीटर है आपका 42 centimetre. Let A B equal to A C, ठीक है। अब बेस की वैल्यू कितनी दी हुई है, बेस, बेस क्या बचा, बी सी ही बचा, is equal to two by three times of sum of equal side, ठीक है। तो यहाँ पे हमने लिख दिया कि let each equal side be A, तो बी सी कितनी हो जाएगी, two by three A. Am I right here? बिल्कुल सही, समझ में आ गया होगा, लेकिन ए नहीं होगी, सॉरी। देखो यहाँ पे two by three times sum of equal sides, तो B C is equal to two by three times sum of equal sides, यानी कि two by three into two A, यानी कि फोर बाई थ्री ए। ये हो गया आपका बेस बी सी, ठीक है। अब आपको पेरीमीटर दिया है 42, पेरीमीटर आ गया 42, length of equal side A plus A, अब प्लस बेस यानी कि four by three A, total मिला के 42, two A plus four A by three is equal to 42। LCM लिया हमने, 3 आया, थ्री टू जा six A plus four A is equal to 42, ten A is equal to forty two into three. A की वैल्यू कितनी आ गई, forty two into three upon में टेन। यहाँ पे क्या करेंगे, मल्टीप्लाई कर देंगे, थ्री टू जा सिक्स, थ्री फोर जा ट्वेल्व, अपॉन में टेन, डायरेक्ट डेसिमल पुट करते हैं 12.6। अब एक रफ डायग्राम हम बनाते हैं। एक रफ डायग्राम में ए बी सी यही दोनों साइड्स हमने इक्वल ली थी, 12.6 और 12.6, और ये टोटल बेस हमारा जो है वो कितना है, फोर बाई थ्री है। तो अभी बेस की वैल्यू तो निकालनी बाकी है, तो बी सी यहाँ नहीं, यहाँ करो next, B C equal to four by three, A का मतलब 12.6, थ्री वन जा थ्री फोर जा पॉइंट थ्री, फोर थ्री जा ट्वेल्व का टू, फोर फोर जा सिक्सटीन वन सेवनटीन। कितना आ गया बेस तुम्हारा, मल्टीप्लाई सही है कि नहीं, थ्री टू जा सिक्स, थ्री फोर जा थ्री टू जा, okay four point two, four two जा एट, फोर फोर जा सिक्सटीन, सिक्सटीन पॉइंट एट सेंटीमीटर। ये आ गया हमारा बेस। अब ये सिक्सटीन पॉइंट एट है। अब हमको अगर इसका एरिया निकालना होगा तो हाइट जाननी जरूरी है, तो ड्रॉ करो perpendicular AD on BC। यहाँ लिखो draw perpendicular AD on BC which bisect BC, therefore BD equal to DC equal to 16.8 upon में 2, 8.4 सेंटीमीटर। अब आपके पास ये वैल्यू आ गई, ये आधी हो गई 8.4 और ये उसकी हाफ हो गई 8.4। अब सबसे पहले हम परपेंडिकुलर निकालेंगे, ये 90 डिग्री का ट्रायंगल है, तो in triangle ABD, ABD triangle में देखो परपेंडिकुलर यानी कि एडी का square equal to hypotenuse AB का square minus base BD का स्क्वायर। वैल्यूज देखें तो 12.6 का होल स्क्वायर माइनस 8.4 का होल स्क्वायर, 12.6 का होल स्क्वायर करेंगे 158.76 और 8.4 का करेंगे 70.56। सब्ट्रैक्ट करने पे आएगा 88.20। तो AD square equal to 88.20। तो AD की वैल्यू यानी परपेंडिकुलर की वैल्यू हो गई अंडर रूट 88.20। इसकी वैल्यू आप कैलकुलेट करोगे तो ये आएगा 9.39। अब क्या चाहिए आपको? आपको एरिया कैलकुलेट करनी है। Area equal to half into base into height, यानी कि half into base B C into height A D, यानी कि हाफ इंटू 16.8 9.39, टू एट जा टू फोर जा, 8.4 में 9.39 का मल्टीप्लाई करना होगा हमें, 78.888 सेंटीमीटर स्क्वायर। क्वेश्चन नंबर 19 करते हैं हम। तो क्वेश्चन नंबर 19 में क्या है आपके पास? वेयर is my pen? हाँ, यहाँ है कि, अ, पी क्यू आर में देखो आप, आइसोसेलेस ट्रायंगल है whose equal side are P Q and P R और 13 सेंटीमीटर ईच, यानी ये भी 13 ये भी 13, and the base Q R measure 10, और ये बेस क्यू आर 10 है। P S is the perpendicular from P to Q R, P से एस जो है परपेंडिकुलर है, ठीक है। O is a point on P S, O ऐसा पॉइंट है पी एस पे कि क्यू ओ आर यानी क्यू ओ आर ये 90 डिग्री बनता है। Find the area of the shaded region. ये शेडेड रीजन का आपको एरिया निकालना है। तो जनरली देखो इस शेडेड एरिया का अगर रीजन निकालना है तुमको तो टोटल पी क्यू आर का एरिया माइनस क्यू ओ आर का एरिया करोगे, ऑटोमेटिकली ये शेडेड रीजन निकल जाएगा। कैलकुलेट करते हैं। क्वेश्चन नंबर है हमारा 19। क्वेश्चन नंबर 19 में एक डायग्राम हम रफली बना ही लेते हैं। यहाँ पे P है, Q है और ये R है। ये हमारा परपेंडिकुलर है PS और कोई पॉइंट है यहाँ पे O, ठीक है। और इस तरह से कि ये जो एंगल है हमारे पास ये कितना है, 90 डिग्री का एंगल है और यही आपका शेडेड रीजन है, ठीक है, ये शेडेड रीजन। अब देखो in isosceles triangle P Q R, P Q equal दिया हुआ है पी आर के इक्वल टू 13, ये भी 13 और ये भी 13, पूरा बेस भी गिवन है तुमको 10। Base Q R is equal to 10 centimetre. अच्छा, यहाँ पे पी एस जो है perpendicular Q R which bisect Q R, तो therefore Q S is equal to S R equal to ten by two, यानी कि 5 आ गया, यानी कि ये भी वैल्यू 5 और ये भी वैल्यू 5, ये एस है। अब ये वाला ट्रायंगल पिक करते हैं, इन ट्रायंगल पी क्यू एस, ये परपेंडिकुलर हमको पूरा पी से लेके एस निकालना है, तो पी एस का square equal to P Q का स्क्वायर माइनस क्यू एस का स्क्वायर। पी क्यू पूरा हाइपोटेनियस और ये क्यू एस बेस, हाइपोटेनियस में से बेस जाएगा तो परपेंडिकुलर बचेगा पूरा पी से लेके एस तक, तो यानी कि 13 का स्क्वायर माइनस 5 का स्क्वायर यानी कि 169 माइनस 25, यानी कि पी एस का स्क्वायर कितना आ गया 144। तो P S equal to under root 144 equal to 12। Perpendicular की वैल्यू कितनी आ गई, 12 आ गई, ठीक है। अब पूरा एरिया निकालते हैं पहले।
Area of triangle P Q R कितना हो जाएगा, half into base into height, यानी half into Q R into P S, perpendicular पूरा, यानी कि half into twelve into ten, six ten जा सिक्सटी सेंटीमीटर स्क्वायर। ये आ गया हमारा area triangle P Q R का। अब इस वाले ट्रायंगल में देखो, ये छोटी वाली क्यू ओ आर में देखना है आपको। इन ट्रायंगल क्यू ओ आर, वो भी आइसोसेलेस है, ये क्यू ओ आर भी कैसा है, आइसोसेलेस है। ये पेन खत्म हो गई। तो इन ट्रायंगल क्यू ओ आर जो कि आइसोसेलेस है, एंगल दिया हुआ था ऑलरेडी क्यू ओ आर का, that is equal to 90 degree. ठीक है, तो therefore angle Q O S is equal to angle O R S is equal to ninety by two, यानी कि कितना आया 45 डिग्री। ठीक है, किसमें क्यू ओ आर दिया हुआ है, तो ये कितना आया 45 डिग्री ईच आया, क्यू ओ एस और S O O R S, O R S नहीं बल्कि देखो ये 90 है और ये साइड इसके इक्वल है, तो ये भी 45 होगा, ये भी 45, इसका नाम होगा आर ओ एस। क्या होगा इसका नाम, आर ओ एस होगा, 45 डिग्री। तो देयरफॉर यहाँ पे देखो ये 45 हुआ, ये 90 है, तो ये भी एंगल तो 45 ही आ गया। तो therefore angle O Q S equal to 45 degree. ठीक है, तो therefore triangle Q O S is also isosceles triangle. ठीक है, ये 45, ये भी 45 आ गया, ये 90 तो था ही, और ये 45 45 डिवाइड हुआ क्योंकि ओ क्यू इक्वल था ओ आर के, ये 45 ये भी 45, तो ये दोनों आइसोसेलेस ट्रायंगल हो गया। तो देयरफॉर अब ये 5 है क्यू एस, तो एस ओ भी 5 हो जाएगा। तो therefore Q O equal to O S equal to 5 centimetre. तो therefore Area of triangle Q O R will be equal to half into base मतलब क्यू आर इंटू हाइट मतलब ओ एस, यानी कि हाफ इंटू क्यू आर का मतलब कितना हुआ टेन और ओ एस अभी देखा हमने फाइव, टू वन जा टू फाइव जा कितना आ गया ट्वेंटी फाइव आ गया सेंटीमीटर स्क्वायर। अब पूरे बड़े वाले ट्रायंगल का एरिया मालूम है और जो नीचे छोटा सा ट्रायंगल है उसका एरिया मालूम है। आपको किसका एरिया निकालना था, शेडेड रीजन का। तो therefore area of shaded region is equal to area of triangle P Q R जो सबसे बड़ा वाला है minus area of triangle Q O R जो नीचे छोटा सा आइसोसेलेस है। दोनों को माइनस करें, पी क्यू आर की एरिया पहले से पता है सिक्सटी माइनस ट्वेंटी फाइव, आंसर आ गया हमारा थर्टी फाइव सेंटीमीटर स्क्वायर। अब हमारे पास इस एक्सरसाइज का एक लास्ट क्वेश्चन है कि the perimeter of right triangle is fifty centimetre and hypotenuse is eighteen, find its area. आपको एरिया फाइंड करना है। पेरीमीटर दिया हुआ है और हाइपोटेनियस एटीन है। इस क्वेश्चन में सबसे पहले एक छोटा सा ट्रायंगल बना लेते हैं नाइन्टी डिग्री का। अब इसमें जो हाइपोटेनियस है उसको ए सी ले लो और ये नाइन्टी डिग्री कर देते हैं बी पे। हाइपोटेनियस की वैल्यू दी हुई है एटीन, एंगल बी नाइन्टी डिग्री होगा, ए सी एटीन दिया हुआ है और पेरीमीटर की वैल्यू दी हुई है फिफ्टी। ठीक है, तो यहाँ पे let A B equal to H and B C is equal to B, इसको एच लिख दिया, इसको बी लिख दिया। ठीक है, अब क्या हुआ, पेरीमीटर लेके आते हैं, is equal to H plus B plus eighteen होगा, यानी fifty equal to B plus H होना चाहिए प्लस एटीन। तो बी प्लस एच की वैल्यू यहाँ से निकली आपकी फिफ्टी माइनस एटीन, यानी B plus H equal to thirty two. ठीक है, एक रिश्ता यहाँ से निकला। अभी इसको इक्वेशन वगैरह नहीं लिया है मैंने, अभी इसके बाद करोगे आप, मैं बगल में कर दे रहा हूँ। एक रिलेशनशिप ये भी रख निकलेगा कि in triangle A B C, in triangle A B C eighteen का स्क्वायर हाइपोटेनियस का स्क्वायर इक्वल टू हाइट का स्क्वायर प्लस बेस का स्क्वायर, यानी कि three hundred twenty four equal to B square plus H square, या फिर लिख सकते हो B square plus H square equal to three hundred twenty four. ये दूसरा एक रिलेशनशिप निकला।
अब एरिया होता क्या है, बेस इंटू हाइट होता है, ठीक है। तो इसी को b plus H वाले में, इसी में इसको क्या करेंगे, स्क्वायरिंग बोथ साइड। इसको फर्स्ट मान लो, इसको स्क्वायरिंग करेंगे तो b plus H का whole square is equal to 32 का होल स्क्वायर होगा, a plus B का whole square a square plus b square plus two A B आ गया। 32 का होल स्क्वायर करेंगे 1024 आता है। अब दिख रहा है h plus B square की वैल्यू कितनी है, 324, तो h plus B square की वैल्यू कितनी रख देंगे, 324 plus twice base into height equal to 1024। और ये वैल्यू कहाँ से आई, तो ये रहा फ्रॉम फर्स्ट, लिख दोगे रीजन में। अब यहाँ से two base twice base into height की वैल्यू आई 1024 माइनस 324, माइनस करेंगे 300 तो कितना आएगा, 700 आएगा। Twice base into height equal to 700। तो बेस इंटू हाइट की वैल्यू कितनी आ जाएगी, 700 अपॉन में 2, यानी कि 175। ये बेस इंटू हाइट की वैल्यू आई है, सॉरी 350 हुआ ना, ये 700 का आधा 350। अब एरिया कितना होता है, is equal to half into base into height होता है, तो हाफ तो लिख दिया। अब बेस इंटू हाइट कितनी है, 350। अब आएगा आपका area that is 175 centimetre square. तो that's all for this exercise. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में फिर नेक्स्ट फर्दर क्वेश्चंस के साथ।